Don't forget to subscribe and press the bell icon to never miss a video from testbook.com.
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Testbook डॉट कॉम में। कोरोना वैक्सीन पर रूस ने बाजी मार ली है। जी हाँ दोस्तों, रूस के सेचनोव विश्वविद्यालय का दावा है कि उसने कोरोना वायरस के लिए वैक्सीन तैयार कर ली है। विश्वविद्यालय का कहना है कि वैक्सीन के सभी परीक्षणों को सक्सेसफुली पूरा कर लिया गया है। अगर ये दावा सच निकला तो ये कोरोना वायरस की पहली वैक्सीन होगी। चलिए तो आज बात करते हैं इसी वैक्सीन पर पूरे डिटेल में और ये भी जानेंगे कि कोरोना की पहली वैक्सीन का किस प्रकार टेस्ट किया गया वॉलंटियर्स पर और अब तक डब्ल्यू एच ओ के लिस्ट के अनुसार इस वैक्सीन को फेज वन ट्रायल में क्यों बताया जा रहा है। तो चलिए सभी सवालों का जवाब जानते हैं। कोरोना वायरस वैक्सीन को लेकर रशिया का दावा है कि उसने पहले टीके का ट्रायल पूरा कर लिया है। रूस की sechenov university का दावा है कि कोरोना की वैक्सीन तैयार कर ली गई है। Institute for translational medicine and biotechnology के निर्देशक वदीम तरासोव के मुताबिक sechenov university ने अठारह जून से वैक्सीन का परीक्षण शुरू कर दिया था। इसका निर्माण रशिया की Gamaleya institute of epidemiology and microbiology ने किया है। The first stage of research on the vaccine at Sechenov University involved a group of eighteen volunteers and second group involved twenty volunteers. Russian researcher के मुताबिक ये वैक्सीन बिल्कुल सेफ है एंड वॉलंटियर्स को पंद्रह और बीस जून को डिस्चार्ज कर दिया जाएगा। वैसे इसके मार्केटिंग एंड प्रोडक्शन की अभी कोई जानकारी नहीं दी गई है। चलिए अब जानते हैं इसका क्लिनिकल ट्रायल कैसे किया गया। ये वैक्सीन सबसे पहले फर्स्ट ग्रुप को दिया गया अठारह जून को, जिसमें अठारह वॉलंटियर्स थे, और दूसरा दिया गया बीस वॉलंटियर्स वाले ग्रुप को on twenty third June at the practical research centre for the interventional cardiovascular. Volunteers male और फीमेल दोनों थे, जिनकी आयु अठारह से पैंसठ साल के बीच में थी। वैक्सीन देने के बाद some of the participant reported headache and elevated body temperature, पर चौबीस घंटे के अंदर अंदर ही उनका हेडेक और फीवर ठीक हो गया। वैसे वैक्सीन का टीका लेने के बाद ऐसे प्रॉब्लम्स देखने को मिलते ही है। These are common problems. Fever generally आ ही जाता है या फिर सर दर्द होता है। इसके बाद पार्टिसिपेंट्स को अलग वार्ड में रखा गया for twenty eight days, basically isolated place पे रखा गया at the campus of Sechenov University, so that उन्हें किसी और इन्फेक्शन का एक्सपोजर ना मिले। मैं बता दूं, आइसोलेशन के दौरान उन्हें साइकोलॉजिकल सपोर्ट भी दिया गया। After twenty eight days of isolation उनको डिस्चार्ज मिलेगी फिफ्टींथ और ट्वेंटियथ जुलाई को।
उसके बाद they will lead a normal life corona के बीच and they will be monitored for next 6 months and time to time उनका हेल्थ रिपोर्ट भी लिया जाएगा। वैसे रशियन चीफ रिसर्चर ने तो कह दिया है कि clinical trial of covid 19 is successfully completed, but seventh जुलाई को डब्ल्यू एच ओ के डेटा के मुताबिक रशियन कोरोना वायरस वैक्सीन अब तक फेज 1 क्लिनिकल ट्रायल के स्टेज में ही है। जैसे कि आप अपने स्क्रीन पे देख सकते हैं, टाइम्स नाउ न्यूज का ये आर्टिकल है 13 जुलाई का, जिसमें लिखा है The draft landscape of COVID-19 candidate vaccines prepared by WHO list the Russian coronavirus vaccine study as a phase 1 trial. अब देखते हैं कि WHO list कब अपडेट होगी and when this vaccine will be available. That's all for today. ऐसे अपडेट्स के लिए फॉलो करते रहिए Testbook को।